एक जंगल में एक पेड़ की उंची शाक पर एक छोट असपंची बैठा था वो एक डाल से दूसरी डाल पर कूथता फिर तीसरी डाल पर वो निर्भीक होकर प्रिकृती का आनिंद ले रहा था अचानक जंगल में तूफान आ गया हवाएं इतनी जोर से चलने लगी मानो व्रिक्ष तूटकर गिर जाएंगे पर उस नन्ने पंची को कोई भैन था उसे विश्वास था कि वो तूफान से खुद को बचा लेगा अगर एक शाक तूट गई तो वो दूसरी शाक पर बैठ ज जंगल में न तो व्रिक्ष की कमी थी न शाखाओं की वो जानता है अपनी शक्ति को उसके पास उड़ने को पंख है और यहीं पंख उसकी शक्ति है यहीं उसका विश्वास है दोस्तों मुसीबत आये तो उसी नन्भे पक्षी की तरह निर्भीक होकर सामना करो मत भूलना क कि विपरीत परिस्थितियों में ही हमारा सर्व स्ट्रेश्ट बहर निकलता है याद रखना कि पतंग हवा के विपरीत ही उड़ती है मत भूलना कि जब कोई रास्ता नहीं होता तभी बहुत से रास्ते होते हैं बशर्ते हमें खुद पर विश्वास हो अपनी शमता पर भर रोसा हो फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कुराती रहना